बाप ने दी सफाई बट आरोप नहीं। तो फ्रेंड्स, पाई का वीडियो आ गया उनके चैनल पे और जो भी पाई के कमेंट्स इन्होंने किए थे लखनीत के चैनल पे, LakhneetVlogs पे, कहीं ना कहीं जो चीज़ें निकल रही थी ज्वेलरी की, ठीक है, और बहुत सारी जो बातें निकल के आई थी उसका उन्होंने दिया है, किया कार का, ठीक है, और भी जो नीतू की मम्मी के ऑफिस और राष्ट्रपति भवन में सामान, खतरे में नौकरी और बहुत सारी चीज़ों का जवाब देते हुए दिखे हैं, बीच में Emotional भी हुए हैं, ठीक है। तो बीच में इस पूरी वीडियो में मैंने देखा है कि, और मेरे ख्याल से दो तीन बार अपलोडिंग की गई है इस वीडियो की, कट्स बहुत सारे थे, लेकिन यस, हम जैसे कि हमेशा से जो चीज़ होती है उसी पे बात करते हैं, ठीक है। आ, बहुत सारी बातें जैसे कल आज सुबह ही सुबह हमने देखा था जो लखनीत लखन भाई का जो वीडियो आया है उसमें काफ़ी कमेंट्स किए जा रहे थे, जिसमें ये भी कहा गया डाइवोर्स वाली बात है ना, कि ये मुझको ये चाहते हैं मैं और नीतू सेपरेट हो जाए। तो सबसे पहले उन्होंने क्लियर किया है कि ये वेस्टर्न कल्चर है का है वर्ड है ये डाइवोर्स, मैं तो कभी सपने में भी नहीं सोच सकता, मैं तो चाहता हूँ हमेशा आप लोग साथ रहो खूब आ, कहीं ना कहीं। और बहुत सारी चीज़ों को क्लियर करते हुए भी दिखे हैं, जैसे कि आ, हम लोग, मैं तो यही चाहता हूँ, मैंने तो नीतू की मम्मी से बोल दिया था कि हमें, उन्होंने ये कहा था हमारे पास सिर्फ बेटी है, तो मैंने यही कहा था कि हमें बेटी ही चाहिए, हमें आ, बेटी ही चाहिए, बाकी और हमें कुछ नहीं चाहिए। और मेरी दो जो और भी बहुएं आने वाली हैं, मैं भी उनसे बस उन वही चाहिए, मतलब बेटियां ही लक्ष्मी होती हैं, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, हमने कुछ मांगा ही नहीं था। बहुत सारी चीज़ें और एक्सप्लेन की गई, जैसे कि एंगेजमेंट, एंगेजमेंट का फंक्शन मैंने आ, सारा किया था, मैंने ही खर्चा किया था सारा, ठीक है। और उसके बाद कुछ चीज़ें ऐसी हो गई थी, मेरा काम अच्छा नहीं चला, तो शादी के टाइम पे जैसे बात कर रहे थे कि जयपुर में होंगे, तो मेरे को थोड़ा लखन ने सपोर्ट किया। जो ये ढाई करोड़ जो बोले जा रहे हैं ड्रीम विला के, वो उसके लिए थे और वो बीच बीच में देता रहा मुझे। तो वो ढाई करोड़ जो दिए थे वो विला के लिए नहीं, उसने मुझे शादी में, और उसने करी है हेल्प, ये पाई ने माना है। रही बात ज्वेलरी की, तो उसको भी एक्सप्लेन करते हुए उन्होंने बोला है कि ज्वेलरी जो थी वो रखी थी और हमारे पास थी और वो उसी की ज्वेलरी है, ऐसा तो नहीं है कि हम लोग, और मैक्सिमम लोग पेरेंट्स रखते हैं अपने पास ज्वेलरी, और जब उसको ज़रूरत होती है अंतिम समय में या तब हम लोग दे देते हैं। ज्वेलरी का ऐसा रहता है, हमारे ऐसे ही रहता है कि पेरेंट्स के पास ज्वेलरी रहती है। तो इस चीज़ का इन्होंने ये आंसर दिया है। बाकी जो इनकम टैक्स, ईडी और जो सुबह बहुत सारी चीज़ें होती है, इसमें लखन भाई ने बोला था जो मायके से आया था वो भी रख लेते हैं लोग, और बहाना कि सीबीआई या ईडी की रेड पड़ जाएगी, ये सब चीज़ें भी बोली गई थी। और भी बहुत सारे कमेंट्स थे, इनफैक्ट मैंने बाद में नोटिस किए थे। घर पर रखी है ज्वेलरी या दूसरे शहर भिजवा दी, सेम किया कार भी तो इधर ही है, फिर उस पर इतना इशू क्यों? तो किया कार वाली बात पे भी उन्होंने बोला है कि हम लोग देखिए जैसे मर्सिडीज़ वाली बात है ना, तो वो कीर्ति के वीडियोस में उनके उन्होंने एक्सप्लेन किया है कि कीर्ति ने बोला था कि मर्सिडीज़ कहाँ है, मर्सिडीज़ मर्सिडीज़ तो लखन के पास नहीं है, आप मर्सिडीज़ का बोलते। तो किया गाड़ी का इन्होंने बोला है पाई ने कि मैं हमको तो आंख पे पट्टी बांध के ले गए थे, वहाँ पे उनको कंटेंट बनाना था, उस टाइम उनका चैनल इतना आ, वो दिखा के ठीक है सोशल मीडिया है, उनको चैनल उनको बहुत व्यूज़ मिले थे। सेम इन्होंने ऐसे ही एंगेजमेंट के लिए भी बोला कि एंगेजमेंट वाले फ़ंक्शन पे एक था कि वो बहुत बहुत टाइम तक अच्छे से चला, बहुत हाइप इनको सोशल मीडिया इनका ग्रो हो गया, बहुत इनके पास मतलब उस टाइम अच्छा काम किया तो हमें लगा चलो बच्चे तो ये चीज़ ये कहना चाह रहे थे कि एंगेजमेंट में मैंने पूरा पैसा लगाया था और इतने अच्छे फ़ंक्शंस हुए, इनको बहुत अच्छे उस टाइम इनकी अर्निंग हुई थी, ठीक है? तो उसके बाद इसने मुझे शादी में हेल्प करी थी, ये बोलना और साथ साथ किया गाड़ी का ये था कि वो सिर्फ़ अपने कंटेंट के लिए था, आँख पे पट्टी बांधी थी। अब लोग मर्सिडीज़ का भी पूछ रहे हैं तो पाई अंकल आपको मर्सिडीज़ का भी एक्सप्लेन करना चाहिए, ठीक है? बहुत सारी चीज़ें जो और आपने बोली कि चलो ज्वेलरी की इनके हिसाब से कि हमारे घर वाले ही रखते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि कई बार हमने नीतू को देखा है कि वो जो उसकी घर वाली ज्वेलरी, जो उसने वो सेट मोस्टली चीज़ें पहनी है, अगर आपने नोटिस किया वो ग्रीन ग्रीन कलर के जो वो उसके मायके वो लहंगे वाले सेट हैं जो वो मोस्टली पहनती है, जो शायद मम्मी की तरफ़ से जो दिया गया है। आ, मैंने नोटिस किया, हो सकता है मैं गलत भी हूँ यहाँ पे, मैं ये नहीं कहना चाहती, लेकिन हाँ वो प्रॉपर कभी उसको हमने देखा नहीं, ठीक है। और भी जो इसमें कुछ कमेंट्स बहुत खतरनाक खतरनाक भी थे जो कि मेरी नज़र बाद में पड़ी थी, मैं अभी आप लोगों से शेयर करती हूँ। एक तो ये मायके वाला कमेंट था, मायके वालों जिस भी पोजीशन में थे कम से कम हाथ तो नहीं फैलाए, ना ही बेचारों ने बिजनेस में हिस्सा मांगा। He wants me and Neetu to get separated. इस चीज़ का पाई ने बोला है कि कोई भी माँ बाप ऐसा नहीं सोचते हैं, ठीक है। और uh, मैंने हाँ उन्होंने ये चीज़ भी एडमिट करी है कि गुस्से में मैंने बोली है बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि मैं लखन को बहुत प्यार करता हूँ, ठीक है, और मैंने फिर बाद में डिलीट भी करी हैं। लेकिन अंकल जी बहुत मतलब कुछ शब्द तो बहुत ही ज़्यादा बुरे थे, ठीक है, मैं बार बार नहीं बोलना चाहती। और इन्हीं आईडीज़ का हाँ हाँ एक चीज़ नोट करके बाद में गिनवाना होता है, जैसे कि उन्होंने बताया था कि एसी बसेस में है ना उसके मायके वालों के लिए मैंने ही करवाई थी, तो इस चीज़ का लोगों ने भी बोला है कि अंकल जी आप एक एक चीज़ को अंकल आप कैसे बोल सकते हो, माना कि वो आपके इतने रिच नहीं है लेकिन वो आपके खुद की कमाई का ही खाते हैं ना, कि दूसरे के हाथ फैलाते हैं। तो लोगों ने इस चीज़ पे भी उठाई हैं बातें। और भी ज्वेलरी जानता हूँ, वैसे भी आजकल क्रिमिनल्स के साथ दोस्ती हो गई है जो मर्डर के केस में छः साल जेल रहा, बट मैं डरता नहीं हूँ, बेशक मरवा ही क्यों ना दे। सोचिए ऐसी चीज़ें अब इस मतलब इस यूट्यूबर को, इस बेटे को ये चीज़ें बोलनी पड़ रही हैं, तो उसको इस टाइम अपनी जान तक का खतरा नहीं है। कितनी मेंटली कितने टेंशन में। और देखिए यहाँ पे पाई भी जो हम लोगों ने नोटिस करा, पाई भी कोई खुश नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब पाई ने ये बोला कि मैं उस दिन जब ये लोग आ गए थे मैं वहाँ बोल के आया था कि मैं तेरे लिए अगेंस्ट अब कुछ नहीं बोलूँगा बेटा, जब उसने कहा था मैं एनजाइटी हो रही है मुझे लखन ने, ठीक है। लेकिन पाई ने आज बोला कि मैं इसलिए आ गया क्योंकि मुझ पर एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं, तो वो एलिगेशंस के लिए मैं आया हूँ। और ज्वेलरी लॉकर में नहीं, उधर छुपाई है जिधर और भी काफ़ी चीज़ें रहती हैं। तो वैसे आज जो पाई है उन्होंने ये चीज़ें भी क्लियर करी कि जो मेरा घर है, मैं तो देखो शो ऑफ, अब आप लोग कुछ कहते हैं कि शो ऑफ करता हूँ, मैं अपनी गाड़ियाँ भी दिखाता हूँ, मैं अपना घर भी दिखाता हूँ, देखो ये है ये है, ये सब मेरी एक नंबर की कमाई है। तो अंकल इतनी सारी जो आप एक्सप्लेनेशन कर रहे हो, मुझे समझ नहीं एकदम से आप क्यों इतनी सारी चीज़ें एक्सप्लेनेशन कर रहे थे आज, क्योंकि कहीं ना कहीं जो वहाँ पे स्टोरी लगाई गई स्कैम वाली है ना, तो उसकी वजह से आप एक्सप्लेन करने आ गए कि मतलब मेरा एक नंबर का पैसा है, मुझे कोई भी आ, ऐसा नहीं है कि मैं अगर मेरे को दो नंबर की कमाई होती तो मैं डर डर के फिर तो मैं छुपाता, कुछ ना दिखाता, है ना, लेकिन मैं तो आराम से दिखाता हूँ। फिर ये सब चीज़ें भी बोली गई हैं। और अच्छा, ये धमकी वाली बात कि अब मुझको डर नहीं लगता, जानता हूँ वैसे भी आजकल क्रिमिनल्स के साथ दोस्ती हो गई है। और इस चीज़ को वहाँ पे जो अंकल जी ने ये बोला है कि जब आदमी थोड़ा परेशान होता है, मैं जैसे मेरी ये भी एज हो रही है, मैं पचपन साल का हूँ, ठीक है, तो मैं जो मुझको लगता है कि हाँ ये मुझे हट्टा कट्टा इंसान है, ये मुझे बचा लेगा, इस चीज़ को अंकल ने इस तरह से कनेक्ट किया। लेकिन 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 मैं यहाँ पे कहना चाहती हूँ कि यहाँ पर आप अब जैसे भम्मू हैं, उनसे पूछा गया कि आप किसके सपोर्ट में हैं, ठीक है, लखन के या विवेक के, तो उन्होंने उस टाइम बोल दिया ना लखन के ना विवेक के, ठीक है। और ये जवाब एक्सपेक्टेड नहीं था, क्योंकि देखिए बाहर वाला आफ्टर ऑल बाहर वाला ही है। लखन के चलिए आप लोग की इस टाइम थोड़ी प्रॉब्लम्स चल रही है, लेकिन वो आपका अपना है, बेटा है, तो आपको बोलना चाहिए था उसके सपोर्ट में, क्योंकि जो जगह लखन की है वो कभी वो जो चिंटू चोर है वो नहीं ले सकता। बट स्टिल आपने ये बोला कि ना मैं उसके फेवर में हूँ, ना मैं उसके फेवर में हूँ, ना मैं उसके अगेंस्ट हूँ, ना मैं उसके अगेंस्ट हूँ। तो ये है पाई का वीडियो, ठीक है। पाई ने इमोशनल थोड़ा बीच में इमोशन इमोशनल भी हो गए थे कि मैं उसको बहुत प्यार करता हूँ, गुस्से में मैंने बोल दिया, और माँ बाप समझा ही सकते हैं, लेकिन मैं कभी नहीं चाहता कि डाइवोर्स हो। तो डाइवोर्स वाली बात इन्होंने अपना क्लैरिफिकेशन रखा है, लेकिन सुबह जो आ, जो वीडियोस में कमेंट्स में बात हो रही थी, वहाँ लखन ने साफ लिखा था कि आ, जिस तरह की चीज़ें, एक तो ये ज्वेलरी का उन्होंने बोला था कि मायके की ज्वेलरी भी रख ली है, ठीक है, बाकी मर्सिडीज़ वाली बात भी उठी थी, वो क्लियर हो गई है, ठीक है। वो कीर्ति ने भी अपनी वीडियो में कमेंट जो पिन किया उसमें क्लियर किया, जो मैंने इससे पहले वीडियो डाला था। बाकी इन्होंने और चीज़ें भी क्लियर करी हैं कि अच्छा नीतू की मम्मी, नीतू की मम्मी के लिए इन्होंने बोला कि वहाँ पे इन्होंने राष्ट्रपति भवन बच्चे कुछ भी बोल के चले जाते हैं, तो राष्ट्रपति भवन पे कुछ सामान रखा हुआ, तो उनकी वो सुबह जाती हैं शाम को आती हैं, तो उनकी जॉब पे भी बात आ सकती है, किस तरह की बातें तुम लोग बोलते हो, सोच समझ के बोला करो। तो इस तरह से बोलने का मतलब क्या था मुझे ये समझ नहीं आया जो अंकल जी ने इस टाइम बोली ये बात, ठीक है। और लखन भाई ने भी ब्रॉडकास्ट चैनल पे डाला है कि कल आएगा होम टूर वीडियो, मतलब जहाँ पे ये लोग रह रहे हैं अभी, जहाँ पे उन्होंने बोला था कि मैंने रेनोवेशन के लगाए हैं पैसे, तो इस पे भी अंकल जी ने बोला था, I think renovation के साथ सत्तर अस्सी लाख, तो इस पे अंकल जी ने बोला था कि वो घर तुम्हारा है और हमने कभी उसको जाने के लिए नहीं बोला, हमने कभी नहीं बोला तुम वहाँ रहो, ये घर सब सारी प्रॉपर्टी हम हर सारे बच्चों के लिए है, है ना। और ये चीज़ अंकल ने बोली है कि हम तो उसको बोल के आए थे तो यहीं पे रुक, यहीं पे रह, ठीक है। और गुस्से में देखिए, ये लखन भाई ने ही बोला था कि गुस्से में कई बार मुझको बोल दिया जाता है और वैसे अंकल ने ये बोला कि इस घर का बड़ा घर है, डेढ़ दो लाख रुपया आता है, लेकिन मैं उस लखन ने कहा था मैं आपको रेंट देता हूँ, तो लखन का मैंने रेंट नहीं लिया, मैंने कहा अपना घर है तेरा, तू रेंट क्यों देगा। लेकिन अंकल जी ने ये चीज़ें बोली कि मैं गुस्से में बोल जाता है फादर। देखिए यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, गुस्से में आप पेरेंट्स बोलते हैं, ठीक है, गुस्से में आ, होती है, हर फैमिली में ये लड़ाई होती है, लेकिन मेन बात ये है कि ना इस टाइम ये जो कंट्रोवर्सी है ना रावत फैमिली की, ये रायता बहुत ज़्यादा रायता फैल रहा है और डे बाय डे कभी आ, कोई टॉन्ट के थ्रू, कभी कमेंट्स में कुछ ना कुछ नई नई चीज़ें आती हैं, लड़ाई हो रही है। और यहाँ पे ना मतलब आज अंकल Emotional हुए हैं, ठीक है, मैं समझती हूँ, मैं, मैं पेरेंट्स के अगर देखा जाए तो मैंने कल भी वीडियो में बोला था कि आप लोगों को आपस में जितनी ये सोशल मीडिया पे बात हो रही है ना, आप लोग आपस में वन टू वन बैठ के सॉर्ट आउट करो, ठीक है, दोनों अपने ईगो छोड़ के। और अंकल ने ये बोला कि हम लोग मिलने गए थे, वैसे बच्चों को मिलने आना चाहिए था। तो ये लखन, अगर हम लोग बोले अंकल जी, जब आंटी जी का गोल्डन बटन सेलिब्रेशन था तो वो आया था सेलिब्रेट करने, जबकि उस टाइम देखिए वहाँ पे उस टाइम नीतू के लिए गंदे पेजेस वो कंप्लेंट करने गया था, उस टाइम कितनी उसकी मेंटल स्टेट ख़राब थी। तो वो भी एक अच्छा बेटा है, इसलिए आप फटाफट आया, उसने अपना फ़र्ज़ निभाया। आपको भी सोचना चाहिए था, उसने ये नहीं कहा कि नहीं मैं आज नहीं आऊँगा, लेकिन वो आया। तो ये भी एक इस चीज़ को भी आपको अप्रिशिएट करना चाहिए। बाकी ये खतरे, जान वाली खतरा और ये सब तो सुन के ही बहुत हैरानी होती है भाई, इस टाइम ये सब चीज़ें जो बोली जा रही हैं, तो आप लोगों की जो ये घर की चीज़ें हैं ये सोशल मीडिया पे डे बाय डे बहुत ज़्यादा दिख रही हैं, जो अच्छी कहीं से भी नहीं लग रही हैं आप लोगों को। ठीक है, लखन भी कुछ चीज़ों में गलत हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो स्टार्टिंग हुई है वो आपकी तरफ से ही हुई है। और लखन ने अपनी वीडियो में भी बोला है कि मैंने माफ़ी मांगी है। पेरेंट्स, देखिए पेरेंट्स का और बच्चों का बॉन्ड ऐसा होता है ना कि कई बार माफ़ी भी मांगनी पड़ती है, पेरेंट्स भी नाराज़ होते हैं, डेफिनेटली पेरेंट्स ने इतना किया है तो वो नाराज़ होंगे, लेकिन जो चीज़ें सोशल मीडिया पे आ रही हैं, ठीक है, वो चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं। आपके स्टेटमेंट्स में कुछ होता है, वहाँ पे कुछ होता है। अब खैर कौन सच बोल रहा है, जैसे आपने आज बोला कि अनिकेत, अनिकेत ने वीडियो डिलीट नहीं करी थी, लेकिन वहाँ पे आ, लखन ने, वो कीर्ति दीदी साफ कह रही है कि जो मेन एडिटर है, ठीक है, उसने ही डिलीट की थी, मैंने वो वीडियो देखी है। तो अब कौन सही है, कौन झूठ है, किसने डिलीट करी, क्या-क्या चीज़ें हैं, कौन इनके बीच में you know छोटी-छोटी चीज़ों में प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। फेक कमेंट्स, हेट कमेंट्स जो इतना लोग बोलते हैं कि हेट कमेंट्स वो करवा रहा है, वो करवा रहा है। भाई आप लॉजिकली सोचिए, वो बंदा हमेशा से कह रहा है कि अगर तुम्हें लगता है तो तुम जाओ, तुम इसकी साइबर पुलिस में कंप्लेंट करो, है ना, तो उससे दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, वो लोग ट्रैक करेंगे आईडीज, उससे एड्रेस निकल जाएगा, पता चल जाएगा किसके फ़ोन से या किसके लैपटॉप से किया गया है। तो आप लोग बिल्कुल उसको जाके फिर कर सकते हो, लेकिन नहीं, कुछ लॉजिकली चीज़ें नहीं करनी, लेकिन यहाँ पे आके ब्लेम करना। और अंकल जी, आपका ये बात जस्टिफाइड नहीं है कि हम लोग अगर परेशान हैं, आप, है ना तो हम लोग किसी आदमी सोचता है कि बेबस होके किसी सॉलिड इंसान को पकड़ते हैं। नहीं, यहाँ पे उस इंसान ने क्या करना शुरू किया है, अब आपके घर की चीज़ों को लाके रोज़ लाइव कर रहा है। कहते हैं ना कि उसकी बेइज्जती भी कर रहा है और साथ साथ आपकी ही वो बेटा आप ही का है। जिस चीज़ को आज उन्होंने बोला भी है कि उसकी बेइज्जती होगी तो हमारी ही बेइज्जती है है ना? तो इस चीज़ को आप लोग समझिए, ये चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं और हर दिन कुछ ना कुछ कमेंट और ये सब चीज़ें आती है तो एक अच्छी वो नहीं आ रही है। बाकी कल देखते हैं, लखन भाई का वीडियो आ रहा है, होम टूर है ना? तो जो यहाँ पे रहते हैं ये लोग जिस अभी करंटली जहाँ पे रह रहे हैं उसका होम टूर आने वाला है जो रेनोवेशन के बाद। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो। Emotional हुए थे पाई इमो और उन्होंने अपनी दिल की बात करी है, लेकिन जब मैंने देखे थे उस टाइम तक कोई कमेंट्स नहीं आए थे, ठीक है। I hope कि नीतू के लिए नेगेटिव कमेंट्स ना आए और उधर लखन के उसमें भी नेगेटिव कमेंट्स ना आए, ठीक है, क्योंकि हो क्या रहा है उधर नीतू के लिए नेगेटिव कमेंट्स बहुत आ रहे हैं, है ना, और इधर भम्मो पाई को बहुत हेट मिल रही है। तो सोशल मीडिया पे जो दिख रही हैं चीज़ें लोग उसी को देख के वो कर रहे हैं, तो आप लोगों को वन टू वन बैठ के सॉर्ट आउट करनी चाहिए, वरना चीज़ें बहुत बहुत ज़्यादा बुरी हो जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye and once again happy Sankranti everyone, bye bye.